वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, मिसलेनियस पापा पीडीएफ के आज के इस वाले वीडियो में हम लोग क्या कुछ कवर अप करने वाले हैं ये समझिए। अभी तक देखिए, ये आपका वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट हो चुका है, बीसवीं पशुधन जनगणना भी हो चुकी है, एसआरएस रिपोर्ट भी हो चुकी है यहाँ पर, और ये जो आपका राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण है इसके भी कुछ पार्ट हो चुका है, ठीक है। बट आज के इस वाले सेक्शन में हम लोग क्या कुछ कवर अप करने वाले हैं ये समझिए। पहले हम देखेंगे कृषि संबंधी जो नवीनतम आंकड़े हैं इनसे रिलेटेड कुछ पॉइंट। इसके बाद जाएँगे हम देखेंगे खनिज संबंधी जो नवीनतम आंकड़े हैं 2022 के। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे फसल, रोग, सब्जियों और फलों के रंग। अब ये जो हैं इसके अंदर थोड़ा थोड़ा सा हम पढ़ते हुए चलेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स डेटा होता है और एक बार में आपको याद भी नहीं रहेगा। बस मेरा सजेशन आप लोगों को ये रहेगा कि आप क्या करें, जो भी वीडियो में आपको बताता चलूँगा उसको आप नोट डाउन करते हुए चलिएगा, वो आपके लिए सबसे बेनिफिशियल होगा। अदरवाइज सबसे अच्छा तो ये है कि अगर आपने study for civil services के पीसीएस, आरओ या फिर बीईओ के इनिशिएटिव में ज्वाइन करा हुआ है, पेड ग्रुप में ज्वाइन करा हुआ है, तब तो बहुत अच्छा है। अगर नहीं करा हुआ और आप ऐसा कुछ विचार कर रहे हैं तो आप तुरंत जो है इन नंबर्स पर कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं। Seven five two three eight six double four double five, eight five six four double eight zero five three zero, nine six nine six zero six six zero eight nine. इससे होगा ये कि अगर आप ज्वाइन कर लेंगे तो ये सारे पीडीएफ आपके पास होंगे। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि पीसीएस के लिए आप डिले हो चुके हैं और अब बहुत कम टाइम बचा है, नहीं हो पाएगा, तो यकीन मानिए अगर आपके अंदर इच्छा शक्ति है और आप थोड़ा सा प्रयास कर सकते हैं, अपने आप को थोड़ा सा कंफर्ट जोन से बाहर लेके आ सकते हैं, तो अभी भी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। अभी भी इतना डिले नहीं हुआ है, आप अभी भी प्री को क्वालिफाई कर सकते हैं, बशर्ते आपके अंदर वो शिद्दत होनी चाहिए उस मुकाम को पाने की। बहरहाल WhatsApp की बात करें तो आप Gyan sir से WhatsApp पे भी बात कर सकते हैं seven eight three eight six nine two six one eight पे। सो आइए स्टार्ट करते हैं आज के अपने सेशन को। अब जो जो डेटा मैं आपको बोलता जाऊंगा उस सबको जो है कहीं आप नोट डाउन करते रहें। अब ये जो agriculture data है एकदम लेटेस्ट अपडेटेड है। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करें फसल की, तो फसल अगर हम सेब की बात कर रहे हैं तो उत्पादन वाले जो शीर्ष तीन राज्य हैं, भाई ऑब्वियस सी बात है हिमालय जो राज्य होंगे, हिमालयी राज्य होंगे वही होगा। तो हिम, आपका जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, ये टॉप थ्री स्टेट है, ठीक है। इसमें मुझे नहीं लगता किसी को कोई डाउट होगा कि भाई जो सबसे ज़्यादा यहाँ पर उत्पादन करता है वो कौन है, जम्मू कश्मीर। ये हर कोई वैसे भी अगर नहीं भी पढ़ा होगा तब भी वो जम्मू कश्मीर का ही नाम लेगा, है कि नहीं।
अब इसमें सर्वाधिक क्षेत्र की बात करें तो जम्मू कश्मीर, शीर्ष तीन देशों की अगर हम बात करें, यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आपको चाइना याद रखना है, इसके बाद यूएसए याद रखना है, फिर आपको तुर्की याद रखना है। भारत का स्थान क्या है इसमें? पाँचवें प्लेस पर है हिंदुस्तान, सेब एप्पल प्रोडक्शन में, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर याद रखिएगा। चलिए आगे बात करते हैं अगली फसल की। अब यहाँ पर बात हो रही है भैया सुपारी की। सुपारी के मामले में कर्नाटक, ठीक है, केरल और असम, ठीक। सुपारी में कर्नाटक, केरल, असम, ये आपको यहाँ पर याद रखना है। चलिए अब यहाँ पर जो सर्वाधिक क्षेत्र में सुपारी का जो खेती की जाती है, उसका उत्पादन किया जाता है, वो क्या है आपका कर्नाटक। तो टॉप थ्री में नंबर वन स्टेट भी कर्नाटक और सर्वाधिक क्षेत्र घेरे हुए भी, मतलब जो सब सर्वाधिक फसल, सॉरी सर्वाधिक जो क्षेत्रफल में फसल उगाई जाती है वो भी क्या है, कर्नाटक। इसके बाद अरहर की बात करें, ये इंपॉर्टेंट है काफ़ी, इसको ज़रूर याद रखें, या फिर तुर्की। तो इसमें महाराष्ट्र, कर्नाटक और तेलंगाना, ये तीन स्टेट हैं, ठीक है, जिसमें महाराष्ट्र नंबर वन पर है और कर्नाटक जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से, मतलब सर्वाधिक क्षेत्रफल में जो इसका उत्पादन किया जाता है वो कर्नाटक में किया जाता है, इसको याद रखना है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं बाजरा की। अब जो बाजरा है, बाजरा का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कहाँ पे होता है? टॉप थ्री स्टेट की बात करें तो राजस्थान, फिर आता है नंबर उत्तर प्रदेश का, फिर आता है हरियाणा का, ठीक है। सो इसको आप यहाँ पर याद रखें। और सर्वाधिक क्षेत्रफल में जो उत्पादन किया जाता है वो कहाँ पर? राजस्थान में, ठीक है। चलो अब चलते हैं नेक्स्ट जो फसल है, ये है आपका केला, ठीक है। सो केले की बात करें तो ये आंध्र प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र, ये टॉप थ्री इसके स्टेट हैं जहाँ पर केले का उत्पादन किया जाता है और कर्नाटक इसमें भी नंबर वन पर है। आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा, जिसमें study material रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं, eight five six four eight eight zero five three zero, इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप seven five two three eight six double four double five, इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
इसके बाद आगे हम बात करें कि शीर्ष तीन देश कौन से हैं केले के उत्पादन में, तो उसमें हिंदुस्तान नंबर वन पर है, ठीक है। हिंदुस्तान के बाद अगला नंबर आता है चाइना का और फिर आता है आपका इंडोनेशिया का। ये तीनों एज इट इज याद रखिएगा, हिंदुस्तान, चीन और इंडोनेशिया केले के प्रोडक्शन में टॉप थ्री कंट्रीज हैं। इसके बाद आगे बढ़ें और बात करें किसकी, जौ की। तो जौ में आपका राजस्थान नंबर वन पर आता है, फिर उत्तर प्रदेश और फिर आता है मध्य प्रदेश। सर्वाधिक क्षेत्रफल में जो उत्पादन किया जाता है वो है आपका राजस्थान, ठीक है। अब कंट्रीज़ की बात करें तो रशिया, फ्रांस और जर्मनी, ये टॉप थ्री कंट्रीज़ हैं किसमें, आपके जौ के प्रोडक्शन में, बार्ले। इसके बाद अगले हम बात करें तो वो है आपका बैगन। बैगन की बात करें तो वेस्ट बंगाल जो है ये बैगन के मामले में टॉप पर है, नंबर वन पर, और वेस्ट बंगाल में ही सर्वाधिक क्षेत्रफल में इसकी खेती करी जाती है। इसके बाद बंदगोभी या फिर गोभी की बात करें, इसमें भी पश्चिम बंगाल नंबर वन पर है। अब यहाँ पर अगर हम कंट्रीज़ की बात करें तो हिंदुस्तान और चाइना दो आपको याद रखने हैं। चीन सबसे ज़्यादा बैगन और सबसे ज़्यादा पत्ता गोभी या फिर गोभी उगाता है, उसके बाद नंबर आता है किसका, हिंदुस्तान का। इसके बाद आगे चलते हैं और बात करते हैं किसकी, काजू की। तो काजू की बात करें, महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा काजू उगाए जाते हैं, प्रोडक्शन नंबर वन पर रहे। इसके बाद आंध्र प्रदेश का नंबर आता है, उसके बाद आता है आपका उड़ीसा का। सो टॉप थ्री ये स्टेट हैं जहां पर काजू का उत्पादन किया जाता है। सर्वाधिक क्षेत्रफल में जो काजू का उत्पादन होता है वो कहाँ पर होता है आपका, वो है उड़ीसा। क्षेत्रफल की बात हो रही है, जबकि पैदावार सबसे ज़्यादा कहाँ पर होती है, महाराष्ट्र में। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं किसकी, कोको बीन्स की। अब ये जो कोको बीन्स है ये सबसे ज़्यादा कहाँ पर, आंध्र प्रदेश में, इसके बाद केरला और उसके बाद कर्नाटक। प्रोडक्शन की बात कर रहे हैं। अगर हम बात करें सर्वाधिक क्षेत्रफल की तो एक बार फिर कर्नाटक जो है वो सर्वाधिक क्षेत्रफल के साथ में जहाँ पर इसकी खेती करी जाती है उस उस चीज़ में ये नंबर वन पर है। अब यहाँ पर एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की तीन कंट्रीज़ कौन-कौन सी हैं जहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है इसका। सो कोटो डिवोर डिवोयर, उसके बाद घाना और उसके बाद इंडोनेशिया कोको बीन्स के मामले में, इसको आप याद रखें, ठीक है। इसके बाद बात करें नारियल की, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब हम बात कर रहे हैं नारियल की तो नारियल के मामले में जो उत्पादन है वो सबसे ज़्यादा केरल में होता है, फिर तमिलनाडु में और फिर कर्नाटक में, ठीक है। अब सर्वाधिक उत्पादकता ये कहाँ पर है? अब यहाँ पर अगर हम बात करें क्षेत्रफल की तो उसमें नंबर वन पर आता है केरल, नंबर टू पे कर्नाटक और उसके बाद नंबर थ्री पे तमिलनाडु में। जबकि सर्वाधिक उत्पादकता, ठीक है, उत्पादन हो रहा है केरल में सबसे ज़्यादा, लेकिन उत्पादकता के मामले में महाराष्ट्र जो है वो नंबर वन पर है नारियल में, ठीक है।
अब केरल, जो अभी हमने बात भी करी कि केरल में सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल में इसकी पैदावार की जाती है। अब यहाँ पर दुनिया की अगर हम बात करें तो हिंदुस्तान नंबर वन पर है नारियल के उत्पादन में, इसके बाद फिलीपींस है, उसके बाद इंडोनेशिया है। जबकि अगर सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल की बात करें तब उसमें आपका फिलीपींस है, इंडोनेशिया है और हिंदुस्तान है। उत्पादकता की जब हम बात कर रहे हैं तब वियतनाम जो है वो नंबर वन पर है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हम बात करते हैं किसकी, कॉफ़ी की। सो कॉफ़ी की बात करें तो कॉफ़ी के मामले में सबसे टॉप पर कौन है, कर्नाटक, उसके बाद केरल, उसके बाद तमिलनाडु। इधर अगर हम बात करें तो कंट्री की, तो इसमें आपका ग्रीन कॉफ़ी, ग्रीन कॉफ़ी के सेंस में जो है उसमें आपका नंबर आता है किसका, ब्राज़ील का, फिर वियतनाम का, फिर कोलंबिया, और भारत का नंबर कौन सा है, आठवां नंबर है कॉफ़ी के प्रोडक्शन में या फिर ग्रीन कॉफ़ी में। सो ये फसल से संबंधित जो डेटा था वो कॉफ़ी पे ही छोड़ते हैं। इसके बाद कपास, अंडा, ये सब हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं अपने दूसरे टॉपिक पर। दोस्तों आगे यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं जो mineral data है, लेटेस्ट है 22 मई 2022 तक का, ठीक है। अब यहाँ पर सबसे पहला जो खनिज है वो कौन सा है आपका, एल्यूमिना। अब एल्यूमिना की अगर हम बात करें तो एल्यूमिना के प्रोडक्शन में जो टॉप कंट्रीज़ हैं वो कौन-कौन सी हैं। सो इसमें टॉप कंट्री है आपकी चीन, फिर उसके बाद ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद ब्राज़ील, और हिंदुस्तान का नंबर कौन सा है, चौथा नंबर है। इसके बाद एल्यूमिनियम की बात करें, एल्यूमिनियम इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। इसमें चाइना नंबर वन पर आता है, फिर रशिया का नंबर आता है, फिर इंडिया का नंबर आता है और फिर कनाडा का नंबर आता है। इसके बाद अगला है आपका एपेटाइट। एपेटाइट की बात करें तो इसमें उत्पादन में हिंदुस्तान जो है वो सोलहवें नंबर पर है। वहीं अगर इंडिया के स्टेट्स की बात करें तब एपेटाइट में जो भंडार की बात कर रहे हैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा रिजर्व कहाँ पर है, तो वो है आपका वेस्ट बंगाल में, इसके बाद झारखंड में और उसके बाद मेघालय में एपेटाइट का जो रिजर्व है। इसके बाद अगले मिनरल की बात करें तो ये है आपका एस्बेस्टॉस। जब हम एस्बेस्टॉस की बात कर रहे हैं तो एस्बेस्टॉस के मामले में नंबर वन पर जो रिजर्व के मामले में है, ठीक है, इंडिया का स्टेट, वो कौन सा है, राजस्थान। इसके बाद कर्नाटक और इसके बाद आता है आपका आंध्र प्रदेश, ठीक है। जबकि अगर हम ऑल ओवर द वर्ल्ड बात करें कि सबसे ज़्यादा भंडार कहाँ पर है तो वो है आपका रशिया में, इसके बाद चाइना, उसके बाद कजाकिस्तान। और जबकि उत्पादन के मामले में रशिया नंबर वन पर है और भंडार में भी रशिया नंबर वन पर है। कजाकिस्तान जो कि भंडार के मामले में तीसरे नंबर पर है बट प्रोडक्शन के मामले में सेकंड प्लेस पर है, और चाइना जो है वो थर्ड प्लेस पर है प्रोडक्शन में, और भंडार की बात करें तो उसमें वो है सेकंड प्लेस पर। इसके बाद अगले मिनरल की बात करें तो ये है आपका बॉक्साइट, ठीक है। बॉक्साइट इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखें, एल्यूमिनियम वाले को भी याद रखें, दोनों इंपॉर्टेंट है। अब बॉक्साइट का रिजर्व सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, गिनी में, फिर ऑस्ट्रेलिया, फिर वियतनाम। जबकि प्रोडक्शन में ऑस्ट्रेलिया नंबर वन पर है, सेकंड प्लेस पर गिनी आता है और थर्ड नंबर पर चाइना आता है, और इंडिया आता है फिफ्थ प्लेस पर प्रोडक्शन में, ठीक है। अब यहाँ पर आगे हम बात करें कि हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा रिजर्व कौन से स्टेट में है तो वो है आपका उड़ीसा में 76.3 परसेंट। इसके बाद आता है गुजरात का नंबर और उसके बाद आता है आपका झारखंड का। जबकि जो भंडार है, जो रिजर्व है, वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? उड़ीसा में, फिर आंध्र प्रदेश में और गुजरात में, ठीक है। और यहाँ पर हमने किसकी बात करी है? प्रोडक्शन, उत्पादन की। इसके बाद अगले मिनरल की बात करें तो ये है आपका बेंटोनाइट। बेंटोनाइट कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। बहरहाल इसके उत्पादन में नंबर वन पर है आपका राजस्थान, और राजस्थान ही है जहां पर सबसे ज़्यादा इसका रिजर्व है। इसके बाद गुजरात और उसके बाद तमिलनाडु। जबकि बेंटोनाइट के अगर हम बात करें उत्पादन की ऑल ओवर द वर्ल्ड तो चाइना नंबर वन पर और यूएस नंबर टू पर है, ठीक है। सो इस वाले डेटा को यहीं पर अब हम इस छोड़ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसके अंदर हम आगे दूसरा जो डेटा इसके अंदर है और दूसरे मिनरल है उनको कवर अप करेंगे, ठीक है। इसके बाद अब अपने थर्ड टॉपिक की तरफ मूव ऑन करते हैं। सो, आज की इस वीडियो में तीसरा टॉपिक है जिसमें हम फसल रोग, सब्जियों और फलों के रंग की बात करने वाले हैं, ठीक है। फलों और सब्जियों में पाए जाने वाले जो प्राकृतिक अम्ल हैं उनको भी यहाँ पर हम देखते हुए चलेंगे। एक जगह यहाँ पर आप इसको नोट डाउन करते रहिएगा, ज़्यादा बेटर रहेगा। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करें किसकी, सेब की। तो जब हम एप्पल की बात कर रहे हैं तो एप्पल में कौन सा अम्ल पाया जाता है? मैलिक एसिड। ये सेवरल टाइम्स पूछा गया क्वेश्चन है, ज़रूर इसको याद रखें। एक तो इसमें मैलिक एसिड पाया जाता है, दूसरा एस्कॉर्बिक अम्ल जो है वो पाया जाता है। इसके बाद अगला नंबर आता है आपका संतरा और नींबू का। मुझे नहीं लगता कि आप में से किसी को भी ना पता हो कि भाई सिट्रिक एसिड इसमें पाया जाता है। इसके बाद टमाटर की बात करें तो टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है। इसके अलावा सिट्रिक अम्ल टमाटर के अंदर पाया जाता है और एस्कॉर्बिक अम्ल भी टमाटर के अंदर पाया जाता है। मतलब एक्सोलिक अम्ल पाया जाता है, सिट्रिक अम्ल और एस्कॉर्बिक अम्ल किसके अंदर पाया जाता है? टमाटर। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका इमली और अंगूर। इमली और अंगूर में क्या है आपका? टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। दही और खट्टा दूध की अगर हम बात करें तो इसमें क्या लैक्टिक एसिड पाया जाता है। मक्खन की बात करें तो ब्यूटेरिक अम्ल इसके अंदर पाया जाता है, इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है। इसके बाद अगला आता है आपका सोडा वाटर, इसमें पाया जाता है कार्बोनिक अम्ल। आंवला की बात करें तो आंवला में आपका सिट्रिक अम्ल और एस्कॉर्बिक अम्ल जो है ये दोनों पाए जाते हैं। इसके बाद ये लास्ट वाला और देख लेते हैं जो कि आपके काले शहतूत और जामुन के बारे में है। काले शहतूत और जामुन में क्या पाया जाता है आपका? आइसोसाइट्रिक अम्ल और मैलिक अम्ल, ये इसके अंदर पाए जाते हैं। सो, इस वाले वीडियो में हम लोग यहीं तक कवर अप करते हैं। नेक्स्ट वीडियो जो आएगा उसमें हम आगे बात करेंगे काले जामुन, वो सॉरी काले शहतूत और जामुन से आगे बढ़ के दूसरे हैं उनको देखेंगे, ठीक है। सो, चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए थे, पहली बार आपने ये वाले वीडियोस देखना स्टार्ट करे हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। यूपी का बजट इस समय चल रहा है, उसको डेली बेसिस पर ज़रूर कवर अप करते रहिए। इन टोटल सात वीडियो उसके आएंगे और हर एक वीडियो को देखिएगा, जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उसके अंदर कवर अप किए जा रहे हैं, ठीक है। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.